हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज इस वीडियो में देखने वाले हैं Bihar Police Constable घटनाचक्र 2023 प्रैक्टिस सेट नंबर है 21 रहने वाला है। 1 से लेकर के 20 तक जो प्रैक्टिस सेट है आप लोग को प्लेलिस्ट में क्रमबद्ध तरीके से मिल जाएगा। अगर आपने नहीं देखा है तो वहां से आप लोग जा करके देख सकते हैं। चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग देखने वाले हैं 15/12/2013 में पूछे गए प्रश्न। चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। 15/12/2013 में पूछे गए प्रश्न देखेंगे, ये सारे हो चुके हैं। अब मात्र 4 ही प्रैक्टिस सेट बचे, जल्दी ही इसे कंप्लीट करवा करके प्रैक्टिस सेट स्टार्ट करने वाले हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन दिया गया, पाठ प्लस शाला, पाठशाला के मेल को कहा जाएगा। इसे कहेंगे संधि। इसे क्या कहेंगे? संधि कहेंगे। दो शब्दों के मेल से जो विकार होता है उसे संधि कहते हैं, जैसे पाठ प्लस शाला, पाठशाला। नेक्स्ट है बहुव्रीहि समास में है, बहुव्रीहि समास में है तो तृतीय पद प्रधान होता है। इस समान में विद्यमान दोनों पदों के अतिरिक्त अन्य पद प्रधान होता है, अर्थात समस्त पद किसी अन्य के रूप में प्रयुक्त होता है, जैसे दशानन, गिरधर, पीताम्बर आदि। दशानन अर्थात रावण, गिरधर अर्थात कृष्ण, पीताम्बर अर्थात विष्णु। सही उत्तर को छाटे। शयनागर, कातर, हिमालय संरचना के आधार पर क्रमशः इनका परिचय है। शयनागर, कातर और हिमालय संरचना के आधार पर क्रमशः इनका परिचय क्या हो जाएगा? तो यौगिक, रूढ़ और योग रूढ़। शयनागर जो यौगिक है, कातर रूढ़ है और हिमालय संरचना या क्या है तो योग रूढ़ है। इसके बारे में डिटेल देख लेते हैं, ज़्यादा समझ में आएगा। जिन शब्दों को अलग करने पर उनके खंड सार्थक न हो उन्हें रूढ़ कहते हैं। गौर करेंगे, जिन शब्दों को अलग करने पर उनके खंड सार्थक न हो उसे रूढ़ कहेंगे, जैसे कातर, नाक, पीला आदि। यौगिक शब्द किसे कहते हैं? ऐसे शब्द जो दो शब्दों के मेल से बनते हैं और जिनके खंड सार्थक होते हैं उसे यौगिक कहते हैं, जैसे कि आग, बबूला, घुड़सवार, सैनागार आदि। योग रूढ़ किसे कहते हैं? ऐसे शब्द जो यौगिक तो होते हैं पर अर्थ के विचार से अपने समान अर्थ को छोड़कर किसी विशेष अर्थ के परिचायक होते हैं, योग रूढ़ कहलाते हैं, जैसे पंकज, जलज और हिमालय। एक बार फिर से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे। चलिए आगे बढ़ती हूँ। निम्नलिखित वाक्य में रेखांकित क्रिया विशेषण शब्दों के भेदों का सही विकल्प चुनकर लिखें। तुम जितना खाओगे उतना ही ताकतवर बनोगे। तुम जितना खाओगे उतना ही ताकतवर बनोगे। यह हो जाएगा परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। I mean तुम जितना खाओगे उतने ही ताकतवर बनोगे, तो क्या बता रहा है? तो परिमाण बता रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे दिया गया परिमाणवाचक क्रिया विशेषण क्रिया की मात्रा को दर्शाते हैं, जैसे मात्रा, जरा, अति, थोड़ा, थोड़ा बहुत, तनिक, इतना, उतना, यह सब क्या है? तो परिमाणवाचक है, परिमाण बता रहा है, मात्रा दर्शा रहा है। शांति से बैठकर अपना कार्य कीजिए मेरे रेखांकित शब्द का क्रिया विशेषण का प्रकार है। किस क्रिया विशेषण का प्रकार है? शांति से बैठकर अपना कार्य कीजिए, तो हो जाएगा रीतिवाचक। रीतिवाचक दिया गया है डिटेल। रीतिवाचक क्रिया विशेषण क्रिया की स्थिति, तरीके, शैली को प्रकट करते हैं, जैसे ऐसे, अचानक, धीरे, अच्छी तरह, जरूर, सचमुच, वास्तव में, शायद, इसलिए इत्यादि। यह सब क्या है? तो यह हो जाएगा रीतिवाचक। रीतिवाचक रीतिवाचक क्रिया विशेषण क्रिया की स्थिति, तरीके और शैली को प्रकट करता है। इसका एग्जाम्पल दिया गया, ऐसे, अचानक, धीरे, अच्छी तरह, जरूर, सचमुच, वास्तव में, शायद, इसलिए इत्यादि। जिसके हृदय में ममता नहीं है के लिए एक शब्द है। जिसके हृदय में ममता नहीं है उसे कहते हैं निर्मम। जिसके हृदय में ममता नहीं है उसके लिए क्या प्रयोग होता है? तो निर्मम। और जिसमें दया का भाव ना हो उसे निर्दय कहते हैं, और जिसमें स्वार्थ साधने की भावना ना हो उसे निस्वार्थ कहते हैं। यह घर मेरा है और वह तुम्हारा रेखांकित शब्द क्या है? यह घर मेरा है और वह तुम्हारा रेखांकित शब्द क्या है? तो हो जाएगा सर्वनामिक विशेषण। सर्वनामिक विशेषण। जो सर्वनाम संज्ञा के स्थान पर आने के बजाय संज्ञा के पहले लाकर उसकी विशेषता बताते हैं उसे सर्वनामिक विशेषण कहते हैं। यह घर मेरा है और वह तुम्हारा। शुद्ध वाक्य को छाटें। मेरे दोस्त के पिताजी तंबाकू के पुराने व्यापारी हैं, यह शुद्ध दिया गया है। मेरे दोस्त के पिताजी तंबाकू के पुराने व्यापारी, यह सही दिया गया है। नेक्स्ट है, fill in the blank by choosing the right option. Neither New Year's I nor Valentine's Day, यहाँ फिल होगा is, is a national holiday in India. Option number C. English को खुद से देखने का प्रयास करिएगा। नीचे दिए गए वाक्य के रिक्त स्थान पर सिंगुलर वर्ब इज का प्रयोग उचित है। नाइदर, नॉर और आइदर और के साथ प्रयुक्त नाउन के लिए हमेशा पूर्ववर्ती शब्द के अनुसार क्रिया का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, which one of the following pairs in pairs is incorrect. Which one of the following pairs is incorrect. इसका राइट आंसर दिया गया है बोर्डेम, ऑप्शन नंबर डी। इसका डिटेल दिया गया है, आप देखना चाहें तो देख लीजिएगा। नेक्स्ट इंग्लिश से ही पूछा गया है, in the following sentence one word is underlined, choose the word which means most nearly the same as the underlined word. He did not know that Raman was a treacherous friend. Treacherous friend. इसका राइट आंसर हो जाएगा false and disloyal. False and disloyal. यहाँ पे डिटेल दिया गया है। The young ones, the young ones of a goat is kid and that of a hen is, यह हो जाएगा chick. The young ones is, sorry, the young ones of a goat is kid and that of a hen is, यह हो जाएगा चिक। नेक्स्ट है identify the word which is always used as singular. इसका राइट आंसर दिया गया ऑप्शन नंबर सी, खसरा रोग। Choose the correct option to complete the following sentence. I bought all these books for only 700.
चलिए आगे बढ़ते हैं, इंग्लिश को खुद से देख लीजिएगा वीडियो को पॉज करके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर निम्न से किसके साथ संबंधित नहीं थे? तो यह हो जाएगा राज्य पुनर् आयोग के से संबंधित नहीं थे, जबकि शेड्यूल कास्ट फेडरेशन से, बौद्ध धर्म से, संविधान निर्माण प्रक्रिया से, राज्य पुनर्गठन आयोग से संबंधित नहीं थे। नेक्स्ट है, महिलाओं के मताधिकार से संबंधित सफरागेट्स मूवमेंट किस देश में चलाया गया? सफरागेट्स मूवमेंट किस देश में चलाया गया? तो यह ग्रेट ब्रिटेन में। सफरागेट्स मूवमेंट प्रसिद्ध नारीवादी आंदोलनों में से एक है। इस आंदोलन की शुरुआत यूनाइटेड किंगडम ग्रेट ब्रिटेन में हुई थी। यह आंदोलन महिलाओं को मताधिकार दिलाने के संबंध में चलाया गया था। राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल है तो यह छः वर्ष है। राज्यसभा के सदस्य का पूछा जा रहा है, ना कि राज्यसभा का। राज्यसभा का कार्यकाल नहीं होता है, राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल छः वर्ष का होता है। हालांकि इसके एक तिहाई सदस्य जो है ये हर साल में सेवानिवृत्त हो जाते हैं। अनुच्छेद 80 में राज्यसभा के गठन का प्रावधान करता है। राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या 250 हो सकती है, लेकिन वर्तमान में कितना है? तो दो सौ पैंतालीस, दो सौ पैंतालीस, जिसमें से 12 जो है यह मनोनीत किया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा। बाकी जो, बाकी जो होता है उनकी क्या किया जाता है तो उनकी नियुक्ति की जाती है। नेक्स्ट है, पंचायत समिति के सदस्य अक्सर ढाई वर्ष के लिए चुने जाते हैं, नहीं पाँच वर्ष के लिए। पंचायत समिति के सदस्य अक्सर पाँच वर्ष के लिए चुने जाते हैं, पाँच वर्ष के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे दिया गया है त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का प्रावधान भारतीय संविधान के भाग नौ में दिया गया है। इसे भारतीय संविधान के तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा जोड़ा गया था। पंचायत समिति के सदस्यों का कार्यकाल सामान्यतः पाँच वर्षों का होता है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 का उद्देश्य क्या नहीं है? तो इसका उद्देश्य राष्ट्र के विकास के लिए उच्च स्तर की शिक्षा ही एकमात्र मार्ग है। शिक्षा समाजवाद, धर्मनिरपेक्ष और लोकतंत्र को मजबूत बनाता है। शिक्षा सिर्फ उनके लिए जो इसमें रुचि रखते हैं, यही क्या है, गलत दिया गया है। पिछड़े वर्गों के लिए शिक्षा की सही व्यवस्था होनी चाहिए। यह सब राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 का क्या है, तो उद्देश्य है। लोकतंत्र को सफल बनाने के लिए क्या करना चाहिए? लोकतंत्र को सफल बनाने के लिए बेरोजगारों को रोजगार देना चाहिए और सिर्फ शिक्षित लोगों को मतदान का अधिकार, यह गलत दिया गया है। सुदृढ़ पंचायती राज होना चाहिए, नागरिकों को ईमानदार और उत्तरदायी होना चाहिए। एक तीन चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे दिया गया, जैसा कि आप लोग देखना चाहें तो देख सकते हैं, वही दिया गया है। नस्लवाद का अर्थ होता है, नस्लवाद का अर्थ होता है रंग भेद। नस्लवाद वह अवधारणा है जो किसी एक नस्ल को दूसरी से श्रेष्ठतर या निम्नतर मानती है। नस्लवाद का अर्थ होता है रंग भेद। इनमें से राष्ट्रीय राजनीतिक दल कौन है? राष्ट्रीय राजनीतिक दल हो जाएगा बहुजन समाज पा, समाज पार्टी। उस समय का क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो बहुजन समाजवादी पार्टी।
यहाँ पे दिया गया भारत में राष्ट्रीय राजनीतिक दल कौन कौन सा है? तो एक है all India Trinamool Congress, Bahujan Samaj Samaj party, sorry Bahujan Samaj party, Bharatiya Janata party, communist party of India, communist party of India मार्क्सवादी और Indian National Congress, Rashtrawadi Congress party, national people's party. यहाँ पे दिया गया भारत में इस समय नौ राष्ट्रीय दल हो गए हैं, नौवां राष्ट्रीय दल आदमी पार्टी है। लोकतंत्र जनता का, जनता के लिए और जनता के द्वारा है, किसने कहा था? तो अब्राहम लिंकन ने। बहुत जल्द ही, बहुत जल्द ही मैं आप लोग को टॉपिक बता दूंगी bihar police का, आप लोग किस किस टॉपिक को आप लोग को कंप्लीट कर लेना है। मैं यही घटनाचक्र को देख करके आप लोग को बताऊंगी। नेक्स्ट है संघवाद का अर्थ है तो संघ और राज्य के बीच सत्ता का विकेंद्रीकरण। संघवाद मूल रूप से एक द्वैत सरकार प्रणाली है जिसमें एक केंद्र और कई राज्य शामिल होते हैं। संघवाद संविधान की मूल संरचना के स्तंभों में से एक है। संघवाद संवैधानिक तौर पर शक्ति को साझा करता है क्योंकि इसमें स्वशासन तथा साझा शासन की व्यवस्था होती है। भारत एक, भारत जो है यह एक पथ निरपेक्ष राष्ट्र है। बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा भारतीय संविधान की प्रस्तावना में संशोधन करके पंथ निरपेक्ष शब्द अंकित करके भारत को स्पष्ट रूप से पंथ निरपेक्ष राज्य घोषित किया गया था। भारत में दल विहीन जनतंत्र की परिकल्पना किसने प्रस्तावित की थी? क्या प्रस्तावित की थी दल विहीन जनतंत्र? यह सॉरी यह परिकल्पना किसने प्रस्तावित की थी? तो जयप्रकाश नारायण ने। नेक्स्ट है, यहाँ पे दिया गया डिटेल देख लेते हैं। दल विहीन लोकतंत्र में चुनाव दल के आधार पर नहीं बल्कि व्यक्तिगत आधार पर लड़ा जाता है। जयप्रकाश नारायण ने भारत में दल विहीन लोकतंत्र का प्रस्ताव रखा। जयप्रकाश नारायण को लोकनायक लोकनायक नाम से जाना जाता है। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान बहुत ही ज़्यादा सक्रिय रहे थे। हजारीबाग जेल में इन्हें बंद कर दिया गया था। दिवाली के रात में दीवार फांद करके भाग गए थे। कहाँ चले गए थे? तो नेपाल में चले गए थे। भारत के किस प्रधानमंत्री ने श्रीलंका में भारतीय शांति सेना भेजी थी? भारत में भारतीय शांति सेना किसने भेजी थी? तो भारत के प्रधानमंत्री राजीव गांधी ने। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा देश द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान धुरी राष्ट्र गुट का सदस्य नहीं था? कौन सा देश कौन सा देश द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान धुरी राष्ट्र गुट का सदस्य नहीं था? तो यह चीन नहीं था, जबकि जापान, जर्मनी और इटली था। द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर के उन्नीस सौ पैंतालीस तक चला था। द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात विश्व में तृतीय विश्व युद्ध न हो, इसलिए संयुक्त राष्ट्र संघ का गठन किया गया था। आप लोग कमेंट करके बताएंगे संयुक्त राष्ट्र संघ का गठन कब किया गया। नेक्स्ट है, गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर होने वाले वर्ष है। तो गांधी इरविन समझौता, इसे दिल्ली समझौता भी कहा जाता है, यह उन्नीस सौ इकतीस में हुई थी और सरोजिनी नायडू ने इन दोनों को कहा था महात्माओं का, दो महात्माओं का मिलन। नेक्स्ट है, फ्रांस में आतंक का राज किसके शासनकाल को कहते हैं? तो यह कहते हैं रॉबर्सपियर को। आतंक का राज किसे कहते हैं, किसके शासनकाल को? तो रॉबर्सपियर को कहा जाता है। फ्रांस में आतंक के शासन की शुरुआत मैक्समिलियन रॉबर्सपियर द्वारा सितंबर सत्रह सौ तिरानवे में हुई थी और जुलाई सत्रह सौ चौरानवे में यह समाप्त हुआ था।
आतंक का शासन आमतौर पर फ्रांसीसी क्रांति के दौरान की एक अवधि थी, जब कुछ लोगों को संदेह के आधार पर गिरफ्तार किया गया और मार दिया गया था। मैंने वर्ल्ड हिस्ट्री करवाया है, ज्ञान बिंदु जीएस एकेडमी का जो प्रैक्टिस सेट था उसी के द्वारा। अगर आप लोग देखना चाहें तो जा करके प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। नेक्स्ट है, प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं का नारा किस घटना का परिणाम है? तो प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं, यह किसका नारा है बताइएगा। ऑप्शन को देख लेते हैं पहले। इसका राइट आंसर हो जाएगा अमेरिकी क्रांति से, अमेरिकी क्रांति से। इनमें से कौन सी घटना द्वितीय विश्व युद्ध का परिणाम नहीं है? द्वितीय विश्व युद्ध का परिणाम नहीं है, क्या नहीं है? औपनिवेशिक साम्राज्यवादों का अंत, इंग्लैंड की शक्ति में ह्रास, राष्ट्र संघ का गठन, यह सही नहीं है, जबकि रूस और अमेरिका के प्रभुत्व में वृद्धि। नेक्स्ट है, गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे थे? तो पता होगा कब लौटे थे, 9 जनवरी 1915 को। 9 जनवरी 1915 को। और 9 जनवरी को क्या मनाया जाता है? प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। 22 साल अफ्रीका में रहने के बाद महात्मा गांधी वहां से लौटे थे। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र का चार्टर कहाँ तैयार हुआ था? संयुक्त राष्ट्र का चार्टर कहाँ तैयार हुआ था? 21-22 साल महात्मा गांधी अफ्रीका में रहे, रहे थे, उसके बाद भारत लौटे थे। उन्नीस सौ तिरानवे में उन्नीस सौ तिरानवे में अफ्रीका गए थे और कब आए थे? उन्नीस सौ तिरानवे में अफ्रीका गए और एक मिनट, अठारह सौ तिरानवे, सॉरी, अठारह सौ तिरानवे में अफ्रीका गए थे और 1915 में भारत लौटे थे। संयुक्त राष्ट्र का चार्टर कहाँ तैयार हुआ था? यह तैयार हुआ था सैन फ्रांसिस्को में। अंतर्राष्ट्रीय संगठन के संबंध में आयोजित संयुक्त राष्ट्र के सदस्यों के सम्मेलन समाप्ति पर सैन फ्रांसिस्को में 26 जून 1945 को राष्ट्र के घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किए गए और घोषणा पत्र 24 अक्टूबर 1945 से लागू हुआ था। इनमें से कौन संयुक्त राष्ट्र संघ का अंग नहीं है? संयुक्त राष्ट्र संघ का अंग नहीं है विश्व स्वास्थ्य संघ, जबकि सुरक्षा परिषद, महासभा और सचिवालय संयुक्त राष्ट्र संघ के अंग है। यहाँ पे दिया गया संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रमुख अंग है महासभा है, सुरक्षा परिषद है, आर्थिक एवं सामाजिक परिषद है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, न्याय परिषद और सचिवालय। विश्व स्वास्थ्य संगठन संघ जो है इसका अंग नहीं है। औरंगजेब की मृत्यु के पश्चात किस नेता के नेतृत्व में जाट काफी शक्तिशाली हुए थे? तो औरंगजेब की मृत्यु हो गई थी 1707 ईस्वी में और चूड़ामन, चूड़ामन के समय ही क्या हो गए थे, जाट जो है काफी शक्तिशाली हो गए थे। औरंगजेब की मृत्यु के पश्चात जाट नेता चूड़ामन के नेतृत्व में जाट काफी शक्तिशाली हुए। 1707 ईस्वी के आसपास चूड़ामन ने थून के किले का निर्माण किया और अपना राज स्थापित किया था। देवबंद के उस विद्वान का नाम बताया जिन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। देवबंद के उस विद्वान का नाम बताया जिन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, क्या निभाई थी? अबुल कलाम आजाद ने।
अबुल कलाम आज़ाद देवबंद से संबंधित थे। उन्होंने अल नदवाह का प्रकाशन किया था। इंडिया विंस फ्रीडम उनकी प्रसिद्ध रचना है। अबुल कलाम आज़ाद सबसे कम सबसे कम आयु के कांग्रेस के अध्यक्षता बनने वाले थे और सर्वाधिक अध्यक्ष कौन रहे थे? तो अबुल कलाम आज़ाद ही रहे थे। 1940 से लेकर के 1946 तक सर्वाधिक अध्यक्षता के पद पर बने रहे थे। मानव और नागरिकों के अधिकार के घोषणा पत्र के बारे में क्या गलत है? तो सभी वयस्कों को मतदार मताधिकार दिया जाएगा, दिया गया, यह क्या है? गलत है। जबकि इसे पुरातन व्यवस्था की मृत्यु प्रमाण पत्र कहा जाता है। इसमें स्वतंत्रता, समानता तथा बंधुत्व को अपनाया गया। अपनी इच्छानुसार धर्म पालन करने का अधिकार मिला। नेक्स्ट है, नदी जो बिहार का शोक कहलाती है, तो ये पता ही होगा, कोसी नदी है। कोसी इसे बिहार का शोक कहा जाता है। सर्वाधिक यह अपना मार्ग बदलने के लिए विख्यात है। वनस्पति जो विषुवत रेखीय वनों से संबंधित नहीं है वह अकेसिया। वनस्पति जो विषुवत रेखीय वनों से संबंधित नहीं है वह है अकेसिया, जो कि महोगनी, रोजवुड, आयरनवुड ये सब संबंधित है। महोगनी, रोजवुड, अस्कलवुड, आयरनवुड आदि विषुवतीय वनों के उदाहरण हैं, जबकि अकेसिया इससे संबंधित नहीं है। विषुवतीय वनों की लकड़ियाँ कठोर होती है। नाथुला दर्रा और जलेपला दर्रा कहाँ है? तो यह सिक्किम में है। दर्रा हमने करवाया है स्टैटिक जीके में, वहाँ से अगर जा, जाकर के देखना चाहें तो देख सकते हैं। नेक्स्ट है, फर वनस्पति निम्न से किससे संबंधित है? तो फर वनस्पति जो है अल्पाइन वन से संबंधित है। अल्पाइन वन से अल्पाइन पौधे ठंडे जलवायु में उगते हैं। इसके अंतर्गत मॉस, लाइकेन, हेकिस्टोधर्म आदि वनस्पतियाँ शामिल है। पेशावर एवं काबुल किसके माध्यम से एक दूसरे से जुड़े हैं? तो ये जुड़े हुए हैं खैबर दर्रा से। खैबर दर्रा से होकर के जुड़ा है। भारत में रेल मंडलों की वर्तमान में संख्या कितनी है? तो रेल मंडल की वर्तमान में संख्या कितनी है? तो अट्ठारह है। उस समय सत्रह थी, लेकिन वर्तमान में भारत में अठारह रेल मंडल है। दक्षिणी तटीय रेलवे जोन देश का अठारहवां रेल मंडल बन गया है। इसका मुख्यालय कहाँ है? तो विशाखापत्तनम में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष जिसमें प्रथम पृथ्वी सम्मेलन आयोजित हुआ है वह है, जिसमें प्रथम पृथ्वी सम्मेलन आयोजित हुआ वह है उन्नीस सौ बानवे। प्रथम पृथ्वी सम्मेलन रियो डी जेनेरो में हुआ था, उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। इसके अंतर्गत जैव विविधता पर कन्वेंशन, जलवायु परिवर्तन पर फ्रेमवर्क कन्वेंशन तथा मरुस्थलीकरण का मुकाबला करने के लिए संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के सदस्य देश समझौते हेतु हस्ताक्षर किए थे। भारत में दूसरा सबसे बड़ा जलप्रपात है, सबसे दूसरा पूछा जा रहा है तो जो जो जलप्रपात यह सबसे बड़ा, दूसरा सबसे बड़ा है, ऑप्शन नंबर सी, यह कर्नाटक में स्थित है। यहाँ पे दिया गया जोग या गरसोप्पा जलप्रपात का नाम बदलकर महात्मा गांधी जलप्रपात कर दिया गया है। यह कर्नाटक में स्थित भारत का दूसरा सबसे बड़ा जलप्रपात है। इसका निर्माण शरावती नदी पर किया गया है। सबसे बड़ा जलप्रपात कौन सा है आप लोग कमेंट करके बताइएगा। मैं बिहार दौरा का प्रैक्टिस में बताई भी थी। तमिलनाडु में शीतकालीन वर्षा का कारण है तो उत्तर पूर्व मानसून से। तमिलनाडु में शीतकालीन वर्षा क्यों होती है? तो लौटते हुए मानसून के कारण होती है, जो कि उत्तर पूर्व मानसून है। ऐसी वर्षा अक्टूबर महीने से शुरू होती है और जनवरी के मध्य तक लगभग जारी रहती है। चंद्रमा की घूर्णन अवधि कितनी है? तो अट्ठाईस दिन, अट्ठाईस दिन।
यहाँ पे दिया गया चंद्रमा को अपने अक्ष पर एक घूर्णन करने में लगभग सत्ताईस पॉइंट तीन दिन का समय लगता है। ऑप्शन के अनुसार हो जाएगा अट्ठाईस दिन। जनगणना दो हज़ार एक के अनुसार किस व्यावसायिक वर्ग में भारत की कार्यशील जनसंख्या की संलग्नता द्वितीय सर्वाधिक रही है? तो रही है तृतीयक सेक्टर में। तृतीयक सेक्टर सेवा जो क्षेत्र आते हैं या तृतीयक सेक्टर में ही आता है। विनिर्माण द्वितीय सेक्टर में, कृषि से संबंधित प्रथम सेक्टर में। कारक जो जलवायु को प्रभावित नहीं करता वह है, तो हो जाएगा पृथ्वी की परिभ्रमण गति जो है यह जलवायु को प्रभावित नहीं करता है, जबकि अक्षांश, समुद्र से दूरी, पृथ्वी की परिक्रमण गति यह सब जलवायु को प्रभावित करता है। और भी दिए गए हैं जलवायु को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारक अक्षांश स्थिति, तापमान, ऊंचा वक्ष, समुद्र तट से दूरी, पृथ्वी की परिक्रमण गति। भारतीय राज्य से होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है वह है, कर्क रेखा बिहार से होकर के नहीं गुजरती है, बाकी आठ राज्यों से होकर गुजरती है। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, झारखंड, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। मित्र पर गमछा झाड़ ट्रिक तो बहुत ही ज़्यादा फेमस है, उसे याद रख लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। राउरकेला लौह एवं इस्पात संयंत्र किस राज्य में अवस्थित है? राउरकेला यह है उड़ीसा में। राउरकेला कहाँ है? उड़ीसा में। किसके द्वारा यह स्थापित किया गया था? तो हमने एक ट्रिक बताया था, केला है जो जम गया, I mean Germany, Germany के सहयोग से इसे स्थापित किया गया था। वही अगर बात की जाए राउरकेला तो हो ही गया या जर्मनी। चलिए आगे बढ़ते हैं। बोकारो, बोकारो रूस की सहायता से, भिलाई को भी स्थापित किया गया था रूस की सहायता से। बोकारो कहाँ है? तो झारखंड में है। भिलाई कहाँ है? तो छत्तीसगढ़ में है। नेक्स्ट है, भारत में सार्वजनिक क्षेत्र का पहला एकीकृत इस्पात संयंत्र कौन सा था? तो यह था राउरकेला और इसकी स्थापना जर्मनी की सहायता से की गई थी। संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र दिवस 24 अक्टूबर को, क्योंकि 24 अक्टूबर 1945 को इसकी स्थापना की गई थी। इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। कंगारू कहाँ का मुख्य पशु है? तो कंगारू बहुत ही फेमस है, ऑस्ट्रेलिया का, ऑस्ट्रेलिया का राष्ट्रीय पशु भी है। वर्ष 2014 फुटबॉल विश्व कप में हुआ था, कहाँ हुआ था? तो हुआ था ब्राजील में। खेल से भी क्वेश्चन पूछा जाता है करंट अफेयर्स में, आप लोग ध्यान दीजिएगा। निम्न से कौन शरीर में विटामिन डी बनाता है? शरीर में विटामिन डी कौन बनाता है? तो त्वचा बनाता है विटामिन डी। इसका जो रासायनिक नाम होता है यह कैल्सीफेरॉल होता है। विटामिन डी टू का नाम होता है अर्गो कैल्सीफेरॉल। अर्गो कैल्सीफेरॉल जो होता है यह विटामिन डी टू का रासायनिक नाम होता है। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? तो लाल बहादुर शास्त्री ने। वर्ष उन्नीस सौ पैंसठ में भारत पाक युद्ध के दौरान इस नारे को दिया था। इन्हें भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया था। संतोष ट्रॉफी, सुब्रोतो ट्रॉफी का संबंध किस कहाँ किससे है, किस खेल से? संतोष सुब्रोतो, इसका संबंध है फुटबॉल से। यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो पेरिस में। यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस में या फ्रांस में स्थित है। इसका पूरा नाम जो है संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन है। खाद्य श्रृंखला में उत्पादक प्रकाश ऊर्जा को बदलते हैं, तो बदलते हैं रासायनिक ऊर्जा में। प्रकाश ऊर्जा को बदलते हैं रासायनिक ऊर्जा में।
नेक्स्ट है प्रोटीन संश्लेषण होता है तो राइबोसोम में। प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होता है? तो राइबोसोम में होता है। कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण में अंतःद्रव्य जालिका और राइबोसोम की भूमिका सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। अंतर्द्रव्य जालिका के ऊपर से राइबोसोम लगे रहते हैं और ये प्रोटीन संश्लेषण के निर्माण स्थल होते हैं। जैव मंडल में रासायनिक पोषकों का चक्रण होता है तो यह इन सभी के द्वारा, जैसे कि जल द्वारा, भूमि के द्वारा और वायु के द्वारा। जीव मंडल में जीव एवं पर्यावरण के मध्य रासायनिक तत्वों अथवा पोषकों का चक्रीय प्रवाह जैव भू रासायनिक चक्र कहलाता है। इन रासायनिक पोषकों का चक्रण वायु, जल, भूमि आदि के द्वारा होता है। भारत में खरीफ फसल का मौसम होता है तो होता है जुलाई से अक्टूबर। भारत में खरीफ एवं रबी दो प्रमुख मौसमी फसलें हैं, ऐसे ऐसे भी जायद भी है, लेकिन प्रमुख अगर बात की जाए तो खरीफ एवं रबी है, जिसमें खरीफ की फसल का समय जून से सितंबर तक होता है। इन्हें जून जुलाई में बोया जाता है और सितंबर अक्टूबर में काटा जाता है। खरीफ की फसलों के अंतर्गत मक्का, बाजरा, चावल इत्यादि की खेती की जाती है। वहीं रबी फसल में गेहूं की खेती की जाती है, चना की खेती की जाती है। नेक्स्ट है सितंबर 1984 में घटी भोपाल गैस दुर्घटना में किस जहरीले गैस का रिसाव हुआ था? तो मिथाइल आइसोसाइनाइड का रिसाव हुआ था। या कब हुआ था? तो 1984 में। कहाँ हुआ था? तो भोपाल में। नेक्स्ट है, यह एक रंगहीन, जहरीली व स्वादहीन गैस थी, इस कारण से बहुत सारे लोग इसमें मृत्यु को प्राप्त कर गए थे। आहार श्रृंखला में मौजूद मेढक, टिड्डा, घास और सांप में यदि घास प्रथम पोषी स्तर पर है तो तृतीय पोषी स्तर पर होगा। देखिए सबसे पहले जो घास आ जाएगा, घास जो है यह उत्पादक श्रेणी में आता है, उत्पादक में आता है। घास को खाएगा टिड्डा, घास को कौन खाया? टिड्डा खाया। टिड्डा को खाएगा आपका मेढक, मेढक, मेढक को खाएगा सांप। तो पूछा जा रहा है क्या तृतीय पोषी स्तर, तो तृतीय पोषी स्तर कौन हो जाएगा बताइएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा तृतीय पोषी सांप होना चाहिए, क्योंकि क्या पूछा जाए आहार श्रृंखला में मौजूद मेढक, टिड्डा, घास और सांप में यदि घास प्रथम पोषी स्तर है, अच्छा घास अगर प्रथम पोषी स्तर है तो तीसरे स्थान पर कौन आ जाएगा? तो पहला, दूसरा, तीसरा, तीसरे स्थान पर आ जाएगा मेढक। तीसरे स्थान पर कौन आ जाएगा? मेढक आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, और चौथे जो होता है चतुर्थ पोषण स्तर अपघटक का होता है। पुनरुद्भवन की विशेष क्षमता पाई जाती है, पुनरुद्भवन की विशेष क्षमता पाई जाती है तो इकाइनोडर्मेटा में फाइलम इकाइनोडर्मेटा के सदस्यों में पुनरुद्भवन की क्षमता पाई जाती है। इस संघ के द्वारा जंतु समानता समुद्री होते हैं। इकाइनोडर्मेटा का नामकरण जैकोब क्लीन द्वारा किया गया था। इकाइनोडर्मेटा का नामकरण किसके द्वारा? तो जैकोब क्लीन के द्वारा किया गया था। टू फोर डी है, टू फोर डी एक खरपतवार खरपतवार नाशक है। टू फोर डी एक खरपतवार नाशक है जो चौड़ी पत्ती वाले खरपतवारों को नियंत्रित करता है। यह 1940 के दशक से कीटनाशक के रूप में इस्तेमाल किया जा रहा है। आपतन का कोण इनके बीच का कोण है, तो आपतन कोण सतह पर अभिलंब तथा आपतित किरण के बीच का कोण है। आपतन कोण किनके बीच का? तो सतह पर अभिलंब, सतह पर अभिलंब तथा आपतित किरण के बीच का कोण क्या कहलाता है? आपतन कोण कहलाता है। नेक्स्ट है, चलिए आगे बढ़ते हैं, वही दिया गया है। कैक्टस में पाए जाने वाले अनुकूलन है, तो कैक्टस में पाए जाने अनुकूलन जो है यह पर्णाभ एवं पर्णाभ पर एवं पर्णशूल है। कैक्टस पौधे के तने चपटे एवं मांसल होते हैं तथा इसकी पत्तियां शल्कों में बदल जाती है। तनों में जल व खाद्य पदार्थों के संचित होने के कारण इसमें बाष्पोत्सर्जन कम होता है। इनके कारणों से मरुस्थलों में भी ये जीवित रहते हैं। कैक्टस में पर्णाभ पर्व एवं पर्णशूल नामक अनुकूल पा-, अनुकूलन पाए जाते हैं। एक खास श्रृंखला के कुछ ही चरण होते हैं क्योंकि हर चरण पर ऊर्जा घटती है। एक खास श्रृंखला के कुछ ही चरण होते हैं क्योंकि हर चरण पर ऊर्जा क्या होती है, घटती जाती है। टेन परसेंट का नियम पता ही होगा। देख लेते हैं यहाँ पे समानता एक खास श्रृंखला में पाए जाने वाले विभिन्न पोषण स्तरों में ऊर्जा का स्तर भिन्न भिन्न होता है। पोषण स्तरों के लिंडमैन ने दस प्रतिशत का नियम दिया था। किसने? लिंडमैन ने दिया था, जिसके अनुसार प्रत्येक पोषक स्तर पर नब्बे प्रतिशत ऊर्जा का ह्रास हो जाता है। केवल दस प्रतिशत ऊर्जा ही एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर में स्थानांतरित होती है। दिए गए ग्राफ से त्वरण का मान है, त्वरण का मान पूछा गया है, आंसर दिया गया है ऑप्शन नंबर सी। आप लोग देखने का प्रयास करिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, सॉल्व भी किया गया है। यहाँ पे दिया गया है जब विस्थापन समय ग्राफ एक सीधी रेखा में है तो ऐसी स्थिति में वेग एवं समान बना रहेगा, इसलिए त्वरण क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। विभिन्न रंगों के समूह को, विभिन्न रंगों के समूह को कहते हैं वर्ण पट्टी। क्या कहा जाता है विभिन्न रंगों के समूह को? तो वर्ण पट्टी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। प्रत्यावर्ती धारा में धारा के दिशा और धारा का मान दोनों बदलते हैं। प्रत्यावर्ती धारा में धारा की दिशा और धारा का मान दोनों बदलते हैं। एक प्रत्यावर्ती धारा को ऐसी धारा के रूप में परिभाषित किया जाता है जो समय के नियमित अंतराल पर अपने परिमाण और दिशा को बदलती है। प्रकाश की एक किरण एक माध्यम जिसका अपवर्तनांक you one mu one से चलकर दूसरे माध्यम जिसका अपवर्तनांक म्यू टू हो में प्रवेश करती है। अगर आपतन कोण आई तथा अपवर्तन कोण आर हो तब sine I equal to sine R का मान होता है, sine I by sine R का मान होता है। सॉरी, इसका राइट आंसर दिया गया ऑप्शन नंबर डी। देख लीजिएगा। जब प्रकाश एक किरण एक माध्यम जिसका अपवर्तनांक म्यू वन से चलकर दूसरे माध्यम जिसका अपवर्तनांक म्यू टू है में प्रवेश करती है, यदि आपतन कोण आई तथा अपवर्तन कोण आर हो तो स्नेल के नियमानुसार U, U one U two बटा you one, sorry M U दिया गया है, म्यू का सिंबल है मेरे ख्याल से। मथने के पश्चात क्रीम का दूध से पृथक हो जाने का कारण है तो अपकेंद्रीय बल। मथने के पास सॉरी अपकेंद्रीय बल हो जाएगा। और एक वॉशिंग मशीन, यह भी अपकेंद्रीय बल का उदाहरण है।
नेक्स्ट है, अश्व यदि एकाक एकाएक चलना प्रारंभ कर दे तो अश्वारोही के पीछे की तरफ गिरने की आशंका का कारण विश्राम जड़त्व है। विश्राम जड़त्व है। जड़त्व के अनुसार जब कोई निकाय विश्रामावस्था में है तब वह उस अवस्था में तब तक बना रहेगा जब तक उस पर कोई बाह्य बल न आरोपित किया जाए। इसे विश्राम जड़त्व कहते हैं। इसलिए जब घोड़ा एकाक चलना प्रारंभ करेगा तो अश्वारोही के पीछे की तरफ गिरने का खतरा बढ़ जाता है। जड़त्व न्यूटन के प्रथम गति के नियम। जब दो समानांतर तारों से एक ही दिशा में विद्युत प्रवाहित हो तो वे एक दूसरे को आकर्षित करती है। जब दो धारावाही चालक एक दूसरे के समानांतर होते हैं तो प्रत्येक चालक पर एक यांत्रिक बल कार्य करता है। यदि दो चालकों में बहने वाली विद्युत धारा की दिशा एक हो तो वे एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। नेक्स्ट है मैथ से, इसका राइट आंसर हो जाएगा। आंसर तो दिया गया नहीं है, बाकी यहाँ पे सॉल्व किया गया है, सॉल्व करके आंसर निकाला गया zero point zero five newton, numerical दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, दो द्रव्यमानों के दोनों द्रव्यमानों के बीच लगने वाला आकर्षण बल का मान होगा पाँच किलोग्राम दस किलोग्राम दिया गया है। इसका राइट आंसर देख लीजिए क्या दिया गया है। bihar police में भी न्यूमेरिकल पूछा जाता है। नेक्स्ट है, एक विलयन जिसका पीएच थ्री है तो उस विलयन में ओ एच माइनस की सांद्रता होगी, तो इसकी सांद्रता दे रखी है टेन पॉइंट टेन, टेन के पावर माइनस इलेवन, टेन के पावर माइनस इलेवन। यहाँ पे सॉल्व भी साथ साथ किया गया, देखना चाहें तो देख सकते हैं। एक पिको एक पिकोग्राम बराबर होता है तो दस के पावर माइनस बारह ग्राम। द्रव्यमान को मापने की लघु इकाइयाँ मिलीग्राम, माइक्रोग्राम, नैनोग्राम, पिकोग्राम तथा फेमटोग्राम आदि है। एक पिकोग्राम दस के पावर माइनस बारह ग्राम के बराबर होता है। ग्रेफाइट को पेंसिल में प्रयोग किया जाता है क्योंकि यह कार्बन का अपरूप तो है ही है, यह कागज पर चिन्ह अंकित कर सकता है। इसका राइट आंसर यही दिया गया, यह कागज पर चिन्ह अंकित कर सकता है, यह कार्बन का अपरूप है, यह भी ध्यान रखिएगा। यह सस्ता भी होता है। ग्रेफाइट कार्बन का एक अपरूप है, इसे पेंसिल बनाने में उपयोग किया जाता है क्योंकि यह कागज पर चिन्ह अंकित कर सकता है। ऑप्शन के अनुसार ए होना चाहिए था और दिया भी गया है। निम्न अभिक्रिया में H two S plus C L two two H C L plus S, C L two ऑक्सीकारक की तरह व्यवहार कर रहा है। क्लोरीन ऑक्सीकारक की भांति व्यवहार कर रहा है। ऑक्सीकारक वे पदार्थ होते हैं जो किसी अन्य पदार्थों को ऑक्सीकृत कर देते हैं, इस अवस्था में इलेक्ट्रॉनों का ग्रहण कर लेते हैं। नाइट्रोजन गैस के अणु में निम्न आबंध है, क्या हो जाएगा त्रिसहसंयोजी। नाइट्रोजन गैस के अणु में निम्न आबंध है तो त्रिसहसंयोजी, ऑप्शन नंबर डी। दो नाइट्रोजन परमाणु अपना अष्टक पूरा करने के लिए तीन सहसंयोजक बंध का निर्माण करती है। यहाँ पे अभिक्रिया दिया गया है, किसका ऑक्सीकरण हो रहा है बताना है, यह हो रहा है एल्युमिनियम का, ए एल का हो रहा है। वह प्रक्रिया जिसमें किसी परमाणु द्वारा इलेक्ट्रॉनों का त्याग किया जाता है ऑक्सीकरण कहलाता है।
दिए गए समीकरण में एल्युमिनियम का ऑक्सीकरण हो रहा है, ब्यूटेन तथा आइसोब्यूटेन है, यह हो जाएगा समावयव। ब्यूटेन तथा आइसोब्यूटेन समावयव है, ब्यूटेन तथा आइसोब्यूटेन दोनों समावयवी है क्योंकि इनका आणविक सूत्र जो है सी सी फोर एच टेन है। जब किसी पदार्थ के आणविक सूत्र समान हो किंतु वे भौतिक और रासायनिक रूप से भिन्न हो तो वह पदार्थ का यह गुण समावयवता कहलाता है। पेयजल में गामा उत्सर्जक समस्थानिक है या नहीं, इसकी पुष्टि निम्नलिखित में से किससे की जा सकती है? पेयजल में गामा उत्सर्जक समस्थानिक है या नहीं, इसकी पुष्टि निम्नलिखित में से किससे की जा सकती है? यह की जाती है प्रस्फुरन गणक के द्वारा। प्रस्फुरन गणक के द्वारा पेयजल में गामा उत्सर्जन समस्थानिक की उपस्थिति का पता लगाया जाता है स्फुरन प्रस्फुरन गणक से। निम्नलिखित में से किसको वुड स्पिरिट कहा जाता है? वुड स्पिरिट कहते हैं मेथिल अल्कोहल को। न्यूक्लियॉन का मान होता है तो न्यूक्लियॉन का मान होता है न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉन जो कि नाभिक में उपस्थित होते हैं। नेक्स्ट है, किसी परमाणु में न्यूक्लियॉन की संख्या प्रोटॉन एवं न्यूट्रॉन की संख्याओं के योग के बराबर होती है, जिसे उस परमाणु की द्रव्यमान संख्या कहा जाता है। यहाँ पे एक्स बराबर है पूछा गया है, ऑप्शन नंबर ए दिया गया है, खुद से सॉल्व करने का प्रयास करिएगा, साथ साथ इसको मिलाने का भी प्रयास करिएगा। इनमें से किस परिमेय संख्या को सतत दशमलव के रूप में व्यक्त किया जा सकता है? ऑप्शन नंबर सी दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यदि किसी द्विघात समीकरण के मूल का मूलों का योग एवं गुणनफल क्रमशः छः और तीन है तो समीकरण है। 94 का आंसर दिया गया ऑप्शन नंबर सी, देख लीजिएगा खुद से, मैथ को मैं दिखा दे रही हूँ। 95 ऑप्शन नंबर बी, 96 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। वीडियो को पॉज करके सोल्व कीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। 97 का दिया गया option number B, 98 option number C, 99 option number A और 100 का आंसर दिया गया ऑप्शन नंबर डी। सौ क्वेश्चन हमने कंप्लीट कर लिया। वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके जरूर बताएंगे। अगर ये सही लगा है तो इसे लाइक करेंगे, कमेंट करके जरूर बताएंगे। अगर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लेंगे और इसे शेयर भी क्या करेंगे। जल्दी इसे समाप्त करके प्रैक्टिस सेट को भी लाने वाले हैं। मात्र चार ही प्रैक्टिस सेट बचा हुआ है। चलिए प्रैक्टिस सेट जो मैं लाऊंगी उसका मैं पीडीएफ भी आप लोग को प्रोवाइड करवाऊंगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।